नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आपका स्वागत है Target With Goswami YouTube channel में। मैं सुनील गोस्वामी, आशा करता हूं आप सब अच्छे होंगे। इस वीडियो में बेहतरीन मिस यूनिवर्स 2023 से जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बने हैं वो सारे के सारे इस वीडियो में समायोजित हैं। तो इस वीडियो को अंत तक देखें और वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर करें। इसकी पीडीएफ आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगी, टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में है। तो चलिए शुरू करते हैं। मिस यूनिवर्स प्रतियोगिता की शुरुआत कब हुई थी? तो मिस यूनिवर्स प्रतियोगिता की शुरुआत की बात करें तो उन्नीस सौ बावन में। मिस यूनिवर्स प्रतियोगिता जो है ये मिस यूनिवर्स संगठन जो एक ऑर्गेनाइजेशन है अमेरिका का न्यूयॉर्क में, तो उसके द्वारा ये करवाई जाती है। प्रति वर्ष होने वाली ये जो है एक वर्ष के अंदर ये सौंदर्य प्रतियोगिता है जिसका आयोजन किया जाता है मिस यूनिवर्स संगठन के द्वारा। तो उन्नीस सौ बावन में इसकी शुरुआत हुई है। बहत्तरवीं मिस यूनिवर्स 2023 प्रतियोगिता का आयोजन कहाँ हुआ? तो बहत्तरवीं मिस यूनिवर्स प्रतियोगिता के आयोजन की हम बात करें तो सैन साल्वाडोर, अल साल्वाडोर के अंदर, ठीक है, ये एक देश है अल साल्वाडोर, सैन साल्वाडोर, यहाँ पर उस जगह पे इसका आयोजन हुआ। आयोजन कब हुआ? 18 नवंबर 2023। बहत्तरवीं मिस यूनिवर्स 2023 का खिताब किसने जीता है? तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। खिताब किसने जीता है? Sheynnis Palacios, ये निकारागुआ देश की है, निकारागुआ, निकारागुआ देश है और वहाँ की है Sheynnis Palacios. तो इन्होंने जो ये खिताब बेहतरीन मिस यूनिवर्स 2023 का खिताब अपने नाम किया है। जो रनर अप रही है वो रही है अनाटोनिया थाईलैंड की, और थर्ड स्थान पे रही है मोरे विल्सन जो ऑस्ट्रेलिया की है। क्लियर है? चलिए, बहत्तरवीं मिस यूनिवर्स प्रतियोगिता में पहली बार किस देश ने जो है डेब्यू किया, भाग लिया? तो ये किया पाकिस्तान ने। पाकिस्तान ने पहली बार इस प्रतियोगिता में भाग लिया। इसमें 86 जो है मिस सुन, जो सुंदरियां हैं उन्होंने भाग लिया था, जिसमें एक पाकिस्तान की भी थी। बहत्तरवीं मिस यूनिवर्स प्रतियोगिता में भारत की ओर से किसने भाग लिया? तो भारत की ओर से श्वेता शारदा, ये चंडीगढ़ की हैं श्वेता शारदा, ठीक है, इन्होंने इसके अंदर भाग लिया था। मिस दीवा यूनिवर्स 2022 जो हुआ था उसमें जीती थी ये श्वेता शारदा। तो इन्होंने अब की बार बहत्तरवीं मिस यूनिवर्स प्रतियोगिता में भारत की तरफ से भाग लिया था। चलिए, तिहत्तरवीं मिस यूनिवर्स प्रतियोगिता 2024 में जिसका आयोजन होगा कहाँ पे होगा? ये होगा मैक्सिको के अंदर, ठीक है, मैक्सिको, ठीक है। चलिए, इकहत्तरवीं मिस यूनिवर्स 2022 का खिताब किसने जीता? तो ये आर बोनी जो है ग्रेबियल ने जीता था, ये अमेरिका की। आयोजन हुआ था इसका न्यू ऑरलियंस लुइसियाना में, अमेरिका में ही पड़ता है ये, और 14 जनवरी 2023 को इसका आयोजन किया गया था, ठीक है। तो ये इकहत्तरवें नंबर की थी और बहत्तरवें नंबर की, दोनों आपने अच्छे से देख ली हैं। तो यहाँ से ज़रूरी नहीं आपको 2023 का ही क्वेश्चन आए, 2022 वाला भी आपको याद रखना है। तो आर बोनी गैब्रियल जो है अमेरिका की हैं, आपको ध्यान रखना है। सत्रहवीं मिस यूनिवर्स 2021 का खिताब है ये हरनाज कौर संधू जो भारतीय हैं चंडीगढ़ की, तो इन्होंने जीता था, तो ये भी आपको ध्यान रखना चाहिए, ये भी पूछा जा सकता है। इसका जो आयोजन हुआ था सत्रहवीं मिस यूनिवर्स प्रतियोगिता का, तो ये हुआ था इलियट इजराइल के अंदर, ठीक है, दिसंबर 2021 में। भारत की कितनी ऐसी सुंदरियां हैं जो मिस यूनिवर्स का खिताब जीता है? तो मिस यूनिवर्स का जो खिताब है तीन अब तक भारत ने तीन बार जीता है ये। पहली बार सुष्मिता सेन उन्नीस सौ चौरानवे में, फिर लारा दत्ता सन 2000 में और फिर हरनाज कौर संधू 2021 में। तो ये तीन ऐसी जो हसीनाएं हैं, अभिनेत्रियां हैं, जिन्होंने सुष्मिता सेन, लारा दत्ता और हरनाज कौर संधू, ठीक है, इन तीनों सुंदरियों ने ये खिताब अपने नाम किया है। उनसठवीं फेमिना मिस इंडिया 2023 का खिताब किसने जीता? तो ये भी पूछा जा सकता है, नंदिनी गुप्ता जो राजस्थान से है। चलिए और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देख लेते हैं। अठा अठावनवीं फेमिना मिस इंडिया 2022 का खिताब तो सिनी सदानंद सेठी, ये कर्नाटक से है, इन्होंने जीता। मिस अर्थ इंडिया 2023 का खिताब है प्रियन सेन ने, ये राजस्थान से है। इकसठवीं मिस इंटरनेशनल 2023 का खिताब किसने जीता? तो ये एंड्रिया रूबियो, वेनेजुएला देश की है एंड्रिया रूबियो, तो इसने ये खिताब अपने नाम किया। आयोजन है ये हुआ था शिबुया टोक्यो जापान में। कब हुआ था? 26 अक्टूबर 2023 को। तो ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है, इकसठवीं मिस इंटरनेशनल 2023 का खिताब किसने जीता? तो एंड्रिया रूबियो ने। सत्रहवीं मिस वर्ल्ड 2021 का खिताब किसने जीता? तो सत्रहवीं मिस वर्ल्ड 2021 का खिताब है वो कैरोलिना बिलावस्का, ये पोलैंड देश की है, इन्होंने अपने नाम किया ये खिताब। इकहत्तरवीं मिस वर्ल्ड प्रतियोगिता का आयोजन कहाँ होगा? तो ये होगा नई दिल्ली में 2 मार्च 2024 को। इकहत्तरवीं मिस वर्ल्ड प्रतियोगिता का आयोजन होगा नई दिल्ली के अंदर, <clears throat> ठीक है, तो याद रखना है, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो ये थे आपके इस प्रतियोगिता से जुड़े हुए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बहत्तरवीं मिस यूनिवर्स के, ठीक है। तो वीडियो आपको पसंद आया होगा, लाइक शेयर करें, पीडीएफ आपको टेलीग्राम से मिल जाएगा। इस पीडीएफ का लिंक अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।